Hello bachcho, let's read the question. The question says, what idea do you get about the author from the extract Kathmandu? So ये जो पूरा एक्सट्रैक्ट था, पूरा लेसन था Kathmandu से, इससे आपको ऑथर के बारे में क्या पता चल रहा है, लेखक के बारे में आपको क्या पता चल रहा है? सो, इस क्वेश्चन का आंसर लिखते वक्त हम क्या Key Points ध्यान में रखेंगे? सबसे पहला बात, वो हर एक छोटा छोटा डिटेल्स टेंपल के बारे में जहाँ वो गए थे और जो स्ट्रीट्स में वो घूमे थे और जो बिजनेस वहाँ Kathmandu में हो रहा था, सब के बारे में उन्होंने शेयर किया है, राइट राइट। और वो म्यूज़िक से उन्हें बहुत ज़्यादा लगाव है, ज़्यादा करके फ्लूट की म्यूज़िक से उन्हें बहुत ज़्यादा लगाव है। He is fond of music of flute. He likes to try delicacies like other travellers. और दूसरे travellers की तरह उन्हें नए नए खाना ट्राई करने का बहुत शौक है, बहुत अच्छा लगता है उन्हें, राइट। सो अब इस क्वेश्चन का आंसर हम किस तरह लिख सकते हैं? तो हम ये लिख सकते हैं, ये जो एक्सट्रैक्ट है ये बता रहा है ऑथर के personality traits के बारे में, उनके कैरेक्टर्स के बारे में। जैसे कि उन्हें बहुत अच्छा सेंस है ऑब्जर्वेशन करने का, किसी चीज़ को परखने का एज अ ट्रैवलर, और उनके पास ना एक एबिलिटी है जो वो कैच करते हैं हर एक ब्यूटीफुल डिटेल्स, छोटे छोटे डिटेल्स जो कि बहुत ज़्यादा एस्थेटिक सेंस में उन्होंने बहुत फाइन, बहुत एक्यूरेसी के साथ उन्होंने नोट किया है, ओके, इस लेसन में, Kathmandu एक्सट्रैक्ट में। और उनका जो विविड डिस्क्रिप्शन है, जैसे कि मान लो जो इमेज है Kathmandu का टेम्पल का और जो बिजी स्ट्रीट है, इन सबको मान लो एक लाइफ दे दिया उन्होंने। जब कोई रीड कर रहा है इन एक्सट्रैक्ट को तो उन्हें सब कुछ लाइव दिख रहा है, अपने इमेजिनेशन में वो सब कुछ देख पा रहे हैं। फिर और वो रेफर करते हैं बौद्धनाथ स्टूपा को as heaven of quietness, as a safety place of quietness. और इससे पता चलता है कि उन्हें शांत और पीसफुल रहना बहुत पसंद है। भले वो इनडायरेक्टली नहीं कहीं पर स्टेट किए, बट इनडायरेक्टली हमें ये पता चल रहा है उनकी पर्सनालिटी के बारे में, राइट। और वो ये भी एक्सप्रेस करते हैं एनवायरनमेंट के बारे में कि जो डैमेज हम पहुंचा रहे हैं, जैसे कि बागमती रिवर में कूड़ा फेंका जा रहा है, तो उससे वो बहुत ज़्यादा वरी हो जा रहे हैं, राइट। तो एज एन एनवायरमेंटलिस्ट भी वो बहुत ज़्यादा वरीड है, बहुत ज़्यादा कंसर्न है। Then the author's love for travelling is evident from the fact, और हम देख पा रहे हैं कि बहुत ओबियस है उनका जो ट्रैवलिंग का जो पैशन है। जैसे कि वो थक चुके हैं ऑलरेडी, अब वो घर जा रहे हैं वापस, तो घर जाते वक्त भी वो लंबा रूट लेना चाहते हैं ताकि वो एडवेंचर जारी रखे अपना, ठीक है। जब वो दिल्ली वापस जाना चाह रहे हैं तब वो लॉन्गर रूट को डिस्क्राइब कर रहे हैं। और जब वो फ्लूट की म्यूज़िक को सुनते हैं तब वो बिल्कुल से अट्रैक्ट हो जाते हैं उस म्यूज़िक से, राइट। जब वो फ्लूट सेलर से बजा रहा था फ्लूट को स्क्वायर में, एक स्क्वायर में उनके होटल के पास, और वो उस जगह को छोड़ नहीं पाते हैं।
उस म्यूज़िक के चलते। और उनका जो चॉइस ऑफ रीडिंग है, जब वो बिल्कुल थके हुए से रहते हैं तो उन्हें लाइट चीज़ें पढ़ना और बहुत पॉपुलर चीज़ें पढ़ना पसंद है, जैसे कि मैगजीन हो गया या फिर कॉमिक हो गया। और दूसरे ट्रैवलर्स की तरह भी उन्हें अलग-अलग तरह के फूड्स ट्राई करना बहुत पसंद है जिस जगह में वो ज-, जाते हैं। जैसे कि वो Kathmandu में गए थे तो वहाँ के मार्केट प्लेस से उन्होंने बहुत सारे फूड्स खरीद के खाए थे, राइट। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो जो ऑथर है वो as a man, as a person, उनके अंदर बहुत ज़्यादा चाहत है ट्रैवल करने का। फिर उनके अंदर फीलिंग्स है म्यूज़िक के लिए, पैशन है एक म्यूज़िक के लिए, और उनका जो ऑब्जर्वेशन है ना वो बहुत डीप है, ठीक है। सो उनके पास सेंस ऑफ ऑब्जर्वेशन भी है और वो बहुत ज़्यादा थॉटफुल पर्सन है, ठीक है। वो बहुत चीज़ों को लेकर के कंसर्न है, अच्छा सोच रहे हैं, और उनके अंदर एबिलिटी है, एक तरह से गुण है कि वो लोगों को और जगहों को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं, हर एक छोटा से छोटा डिटेल वो शेयर करते हैं, मान लो जैसे कि वो रियलिस्टिक हो, बिल्कुल से रियल हो। तो हम इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे? हम लिखेंगे the extract reveals some of the author's personality traits. He has a good sense of observation as a traveller and his ability to catch vivid details comes to the fore as a person with a fine aesthetic sense. With his vivid description, the images of Kathmandu's temple and busy streets come life. When he refers to the Bodhnath Stupa as heaven of quietness, then he appears to be a lover of quietness and tranquility. Tranquility means peace. However, indirectly. He also expresses his worry as an environmentalist who opposes the damaging act that takes place along the Bagmati River's bank. The author's love for traveling is evident from the fact that despite being exhausted, he wants to take longer route back to Delhi. His love for music of flute is revealed when he is so fascinated by the music of the flute being played by the flute seller in the square near the hotel. He could not leave the place due to the music. His choice of reading reveals that when tired, he reads light and popular stuff. Like other traveler, he eats the delicacies he finds available in the marketplace of Kathmandu. Overall, the author appears as a man with a great desire to travel, a passion for music, a keen sense of observation, a thoughtful person, and the ability to describe places and people in minute detail and with realism. I hope you understood it well. Thank you. Best of luck.